तो बहुत बहुत नमस्कार सब बच्चों को आज के 15 मिनट सेशन के अंदर। जैसे कि हम सब लोग जानते हैं कि न्यूज़ में है गणेश चतुर्थी वाले दिन हमारे नए पार्लियामेंट के अंदर पहला सेशन करवाया गया। सेशन की स्टार्टिंग में ही पुराने वाली हमारी पार्लियामेंट का नाम चेंज कर दिया गया, संविधान सदन रखा गया और साथ साथ वुमेन रिजर्वेशन बिल जो कि 33% वुमेन को लोकसभा में और स्टेट लेजिस्लेचर में रिप्रेजेंटेशन देता है वो भी इंट्रोड्यूस किया गया। अपने आप में एक ऐतिहासिक ये कहते हैं डिसीजन रहा। अब देखते हैं कि आगे चल के क्या होगा। आज हम बात करेंगे indian parliament की। ये आपके सामने नई indian parliament की पिक्चर है, अपने आप देखने में बहुत सुंदर है ये। और हम बात करने वाले हैं आज इंपॉर्टेंट MCQs की, पुरानी पार्लियामेंट को लेकर भी और नई पार्लियामेंट को लेकर भी हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज सॉल्व करेंगे। तो सॉल्व करने से पहले हम कुछ बातें करेंगे, कुछ लोगों को जानेंगे कौन क्या पोस्ट होल्ड करता है। तो हमारी जो पार्लियामेंट है it was founded on 26 जनवरी 1950, 1950 में फाउंड करी गई थी। President of India Draupadi Murmu है हमारे देश की अभी। Vice president of India Jagdeep Dhankhar ji हमारे देश के अभी हैं। प्राइम मिनिस्टर हमारे अभी Narendra Modi ji. Speaker of Lok Sabha Om Birla. अगर मैं राज्यसभा की जिनका गठन, तो राज्यसभा का गठन 3 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को हुआ था, जिसके अंदर अभी मैक्सिमम सीट्स हैं 250 और प्रेजेंट सीट्स हैं 245। अगर मैं लोकसभा की बात करूं जिसका गठन 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को हुआ था, 550 मैक्सिमम सीट्स और प्रेजेंट 543 सीट। ये डेटा आपके हर एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इसमें से क्वेश्चन आने के भी चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं। तो चलिए एक बार जरा आगे बढ़ेंगे। ये कुछ बातें हमारी नई पार्लियामेंट के बारे में कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पुराने sansad bhavan को एक नए नाम की घोषणा करी है जिसका नाम है संविधान सदन। जो हमारी पुरानी पार्लियामेंट थी उस पुरानी पार्लियामेंट को मोदी जी ने बोला कि हम इसको ओल्ड पार्लियामेंट या पुरानी पार्लियामेंट कह के आगे उनके फ्यूचर में नहीं कहना चाहते हैं, हम इसलिए इसका नाम चेंज कर रहे हैं और नाम चेंज किया गया है संविधान सदन के नाम से। ठीक है। पुराना sansad bhavan British architect sir Edwin Lutyens और हर्बर्ट बेकर ने डिजाइन किया था, जिसका पूरा पूरा काम 1927 में बनकर फिनिश हुआ था। तो prime minister Narendra Modi announce the new name for the old parliament building, that is Samvidhan Sadan. The old parliament building which was designed by British architect Sir Edwin Lutyens and Herbert Baker and was completed in 1927. जो बच्चे हिंदी पढ़ना चाहते हैं उनकी हिंदी में, जो पढ़ना चाहते हैं इंग्लिश में उनके लिए इंग्लिश में। ये होगी हमारी बेसिक बात। अब हम बात करेंगे हमारे पहले MCQs की। What is the minimum age for holding office in the Lok Sabha? आज की क्लास का सबसे इजीएस्ट ये क्वेश्चन रहेगा और मैं चाहता हूं कि आप सब बच्चे इसका आंसर करेक्ट दें। अगर हम बात करते हैं लोकसभा की, अगर लोकसभा की मिनिमम एज की बात करी जाए तो तो 25 साल राज्यसभा की अगर बात करी जाए तो 30 साल। यानी कि अगर आप लोकसभा से मेंबरशिप चाहते हो तो आपकी एज कम से कम 25 साल की होनी चाहिए, राज्यसभा से आपकी एज कम से कम 30 साल की होनी चाहिए। अगर आप हमारे देश में प्रेसिडेंट यानी कि राष्ट्रपति, या हमारे देश में आप गवर्नर किसी राज्य के यानी कि राज्यपाल, या फिर हमारे देश में आप वाइस प्रेसिडेंट बनना चाहते हो तो आपकी एज कम से कम 35 इयर्स होनी चाहिए। लोकसभा के मेंबर बनने की, राज्यसभा के मेंबर बनने की, या प्रेसिडेंट, गवर्नर और आपके वीपी बनने की, वाइस प्रेसिडेंट बनने की कोई भी मैक्सिमम एज नहीं, यानी कि रिटायरमेंट की कोई एज नहीं है, राइट। तो right answer is 25 years is the correct answer. कुछ बच्चे 18 इयर्स को लेके कंफर्म होते कि 18 साल में आप वोट देने के लिए अधिकार आपको मिल जाता है, राइट टू वोट आपको 18 साल के अंदर मिलता है, ठीक है। जब आपको यूनिवर्सल एडल्ट सफरेज के अंतर्गत आप जाकर वोट दे सकते हो अपने राज्य की विधानसभा के लिए और सेंटर की लोकसभा के लिए, राइट। चलिए अगला क्वेश्चन आइए बच्चे। A motion of no confidence against the government can be introduced in, सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव कौन से सदन के अंदर पेश किया जा सकता है? एक बात ध्यान रखना हमेशा मेरी, आप हम जब नो कॉन्फिडेंस मोशन की बात करते हैं तो नो कॉन्फिडेंस मोशन केवल और केवल लोकसभा के अंदर पेश किया जाता है। लोकसभा के अंदर पेश करने से पहले उस रेजोल्यूशन पर या उस मोशन पर 50 लोगों के सिग्नेचर यानी कि 50 लोगों की मंजूरी चाहिए होती है। अगर नो कॉन्फिडेंस मोशन ऑपोजिशन के अलावा पेश किया गया, 50 लोगों ने साइन भी कर दिए, उन 50 लोगों के साइन करने के बाद नेक्स्ट स्टेप रहेगा कि लोकसभा का जो स्पीकर है, हमारा जो लोकसभा का स्पीकर रहेगा वो मंजूरी देगा कि हम इस मोशन को लोकसभा के अंदर पेश कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। अगर लोकसभा के अंदर नो कॉन्फिडेंस मोशन 50 लोगों से साइन करवा के स्पीकर की मंजूरी पाकर टेबल पर पेश किया जाता है तो टू बाय थर्ड मेजोरिटी चाहिए होती है, स्पेशल मेजोरिटी चाहिए होती है। और अगर स्पेशल मेजोरिटी से यह पास हो गया तो प्रेजेंट गवर्नमेंट को, रूलिंग गवर्नमेंट को रेजिग्नेशन, रिजाइन देना पड़ेगा और उसके बाद फ्रेश इलेक्शन करवाए जाएंगे। तो right answer is Lok Sabha is the correct answer, यानी कि राज्यसभा के अंदर नो कॉन्फिडेंस मोशन पास या पेश नहीं किया जा सकता, राइट। चलिए अगला question, how many sessions of the Lok Sabha take place in a year? एक वर्ष में लोकसभा के कितने सत्र होते हैं? एक साल में लोकसभा के 3 सत्र होते हैं। एक होता है हमारा बजट सेशन, एक होता है हमारा मॉनसून सेशन एक होता है हमारा विंटर सेशन, समर सेशन नहीं होता, ध्यान रखेंगे एक बार। और यह भी लिखा गया है कि दो सेशंस के बीच का जो गैप है वो छह महीने से ऊपर नहीं होना चाहिए। यानी कि जैसे मानो अगर हमने बजट सेशन को 18 मार्च में लास्ट सिटिंग हुई बजट सेशन की, मानकर चलता है एग्जांपल लेके, तो मॉनसून सेशन के फर्स्ट जो सेशन होगा, मॉनसून का जो फर्स्ट मीटिंग या फर्स्ट सेशन होगा, इन दोनों के बीच में सिक्स मंथ से ज्यादा का डिफरेंस नहीं होना चाहिए। ठीक है, ध्यान रखेंगे इस बात को। चलिए अगला क्वेश्चन आइए बच्चे। The budget is also known as, Bharat के संविधान में आर्टिकल 112 जो कि बजट की बात करता है, लेकिन कमाल की बात यह है कि हमारे देश के पूरे संविधान में कहीं पर भी बजट वर्ड यूज नहीं किया गया। कौन सा वर्ड यूज किया गया है? Annual financial statement word use किया गया है। क्या किया बच्चे? एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट वर्ड की यूज किया गया है। तो definitely the correct answer is article 112 जो कि annual financial annual financial statement के बारे में बात करता है। इस बात को ध्यान रखेंगे, राइट। चलिए अगला क्वेश्चन आइए बच्चे। The parliament of India consist of the following. Bharat की जो संसद है वो निम्नलिखित में से किसको शामिल करती है? बहुत सारे बच्चे इसका आंसर देंगे मुझे ऑप्शन नंबर बी, लेकिन आपको मैं एक बात बहुत सिंपल कर दूं, हमारे जो भारत की संसद है उस संसद के तीन पार्ट है, एक लोकसभा, एक राज्यसभा और एक भारत का राष्ट्रपति, और एक भारत का राष्ट्रपति। तो correct answer is, correct answer is both A and B is the correct, के प्रेसिडेंट भी होगा और लोकसभा और राज्यसभा भी होगा। राज्यसभा को हम काउंसिल ऑफ स्टेट्स कहते हैं, लोकसभा को हम हाउस ऑफ पीपल कहते हैं, लोकसभा को पॉपुलर चैम्बर भी कहा जाता है, राज्यसभा को हम काउंसिल ऑफ स्टेट भी कहेंगे, अपर हाउस भी कहेंगे, लोकसभा को लोअर हाउस भी कहेंगे। तो ये सारे अलग अलग नाम भी है। एक बार एग्जाम में सीजीएल में क्वेश्चन आया था कि अपर हाउस किसे कहा जाता है, लोकसभा को, राज्यसभा को, स्टेट असेंबली को या none of the above. Right answer is Rajya Sabha, क्योंकि ऐसे टुच्चे टुच्चे क्वेश्चन में आप दो नंबर वेस्ट नहीं कर सकते, राइट। चलिए अगला क्वेश्चन आइए बच्चे। Who decides whether the bill is money bill और नॉट मनी बिल? ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो एग्जाम में आपको बार बार लगातार देखने को मिलेगा। अगर मैं आपसे मनी बिल के बारे में बात करूं तो मनी बिल का जो आर्टिकल होता है, the article of money bill is 110, और मनी बिल के लिए क्लियरली ये लिखा हुआ है कि मनी बिल को केवल और केवल लोकसभा के अंदर ही पेश किया जा सकता है।
और पेश करने से पहले राष्ट्रपति यानी कि प्रेसिडेंट की मंजूरी चाहिए होती है। पेश करने से पहले राष्ट्रपति यानी कि प्रेसिडेंट की मंजूरी चाहिए होती है। अगर प्रेसिडेंट की मंजूरी चाहिए तो ये डिसाइड कौन करेगा कि कौन सा बिल मनी बिल है और कौन सा बिल मनी बिल नहीं है? Right answer is speaker of Lok Sabha is the correct answer. Speaker of Lok Sabha is the correct answer. एक एक्स्ट्रा आपको मैं नॉलेज देना चाहूंगा आर्टिकल 93 के बारे में। आर्टिकल 93 लोकसभा के स्पीकर, आर्टिकल 93 लोकसभा के स्पीकर एंड डिप्टी स्पीकर के बारे में बात करता है। आर्टिकल 93 बोलता है कि जैसे ही इलेक्शन के बाद कोई नई लोकसभा फॉर्मेशन होगी तो सबसे पहले स्पीकर और डिप्टी स्पीकर को अपॉइंट किया जाएगा, राइट। चलिए अगला question, the federal structure of the government of India provides. Federal structure का मतलब क्या होता है? पावर्स को शेयर करना, शेयरिंग ऑफ पावर्स। तो भारत में अगर पूछा जाए कि कितने लेवल है गवर्नमेंट के, जैसे आपके एग्जाम में सीजीएल में टीयर वन टीयर टू होता है, तो हमारे सरकार कितने टीयर के अंदर बटी हुई है? यूजुअली लोग आंसर देते हैं एक सेंट्रल गवर्नमेंट और एक स्टेट गवर्नमेंट, लेकिन ये आंसर गलत है, because the correct answer is we have three tier system of, we have three tier system. कैसे हमारा ये थ्री टीयर सिस्टम कैसे होगा? I am sure कि आप में से 90% लोग इसका आंसर जानते होंगे। सबसे ऊपर यूनियन गवर्नमेंट, उसके नीचे स्टेट गवर्नमेंट और उसके नीचे लोकल गवर्नमेंट। यह आपके केंद्र के लेवल पर यानी कि सेंट्रल के लेवल पर, यह आपकी राज्य के लेवल पर, और लोकल गवर्नमेंट आपकी पंचायत और नगरपालिका म्युनिसिपालिटी के लेवल पर। तो right answer is option number B is correct. ठीक है भैया, चलिए अगला क्वेश्चन आइए। Who is known as the father of Lok Sabha? Lok Sabha के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? हमने कई बार सुना है कि इकोनॉमिक्स का जनक या father of economics Adam Smith, हमने कई बार सुना है father of Indian constitution B R Ambedkar. हम लेकिन ये बात पहली बार सुन रहे होंगे फादर ऑफ लोकसभा किसे कहा जाता है? फादर ऑफ लोकसभा उन्हें कहा जाता है जो लोकसभा के पहले डिप्यूटी स्पीक सॉरी जो लोकसभा के पहले स्पीकर बने थे। The right answer is GV Mavalankar is the correct answer. मैं डिप्टी स्पीकर इसलिए बोले कि आपको मैं डिप्टी स्पीकर ही बताने वाला हूं। डिप्टी स्पीकर थे अय्यनगर साहब। तो first speaker GV Mavalankar of Lok Sabha, first deputy speaker Ayyangar साहब, ध्यान रखेंगे इसको। तो अगर हम आगे बढ़ते हैं तो आपको दिख जाएगा कि जीवी मावलांकर जिन्होंने 1888 में जन्म लिया और 1956 में इनकी मृत्यु हो जाती है। He was the he is known as father of Lok Sabha as well as first speaker of the Lok Sabha भी यही थे, ध्यान रखेंगे इस बात को, राइट। चलिए बच्चे अगला question next.
Indian parliamentary system is based on which model? हमारे भारत में हमारी जो गवर्नमेंट का टाइप है, दो टाइप की गवर्नमेंट होती है, एक पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट और एक प्रेसिडेंशियलशिप फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। हमारे भारत के अंदर पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट पाई जाती है। हमने पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट कहां से बोरो किया है? हमने ये बोरो किया है यूनाइटेड किंगडम से। हमने ये बोरो किया है यूनाइटेड किंगडम से बोल लीजिए, या बोल लीजिए हमने ये बोरो किया है ब्रिटेन से। Basically parliamentary form of government का जो जन्म हुआ वो ब्रिटेन के अंदर ही हुआ है, और जहां पर यह जगह है उसको वेस्टमिंस्टर के नाम से जाना जाता है, इसीलिए पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को वेस्टमिंस्टर मॉडल भी कहते हैं। Right answer is option number A is correct. ध्यान रखेंगे इस बात को। चलिए, तो आज की क्लास का दसवां क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। How many members are there in the Lok Sabha, the lower house of Indian Parliament? यानी कि लोकसभा के टोटल मेंबरशिप बताइए कि लोकसभा के टोटल मेंबरशिप कितने हैं। ये क्वेश्चन अपने आप में काफी इंपॉर्टेंट है और मैं चाहता हूं कि सब बच्चे इसका आंसर करेक्ट दें। क्यों? पांच सौ बावन, पांच सौ पैंतालीस, पांच सौ पचास, पांच सौ तैंतालीस। तो ये बात है 2019 की, और 2019 में 104th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट पास होता है, यानी कि 104वां संविधान का संशोधन पास करा जाता है। ठीक है, 2019 में, 2019 से पहले अगर मैं लोकसभा की मैक्सिमम सीट्स की बात करूं तो पांच सौ बावन, और 2019 से पहले की प्रेजेंट सीट की बात करूं 545। ठीक है, 2019 के बाद अगर बात करी जाए, 2019 के बाद लोकसभा की मैक्सिमम सीट 550 और प्रेजेंट सीट 543। अब जो ये माइनस हुई दो सीटें, ये कौन सी हुई? ये है एंग्लो इंडियन, ये है एंग्लो इंडियन कम्युनिटी। जैसे राज्यसभा के अंदर राष्ट्रपति साहब 12 लोगों को नॉमिनेट करते हैं, इसी प्रकार 2019 से पहले लोकसभा के अंदर दो सीट्स एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के लिए रिजर्व करी गई थी, लेकिन नई सरकार को लगा कि एंग्लो इंडियन कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करने का कोई पॉइंट नहीं है, इसलिए इन दो सीट्स को 2019 से हटा दिया गया और लोकसभा की मैक्सिमम स्ट्रेंथ 550 और प्रेजेंट स्ट्रेंथ 543। इस बात को ध्यान रखेंगे, राइट। चलिए अगला क्वेश्चन, तो इसका आंसर क्या होगा?
543, option number D is correct. चलिए अब आते हैं कुछ नई चीजों को लेके कि रिसेंटली प्राइम मिनिस्टर ने हमारी रिसेंटली प्राइम मिनिस्टर ने हमारी नई पार्लियामेंट बिल्डिंग को इनोग्रेट किया, अनवील्ड किया। लेकिन ओल्ड पार्लियामेंट बिल्डिंग जिसका नाम चेंज करके संविधान सदन रख दिया गया है, वो बनकर तैयार कब हुई थी? हमने स्टार्टिंग में पढ़ लिया था कि 1927 इज द करेक्ट आंसर। ये हम स्टार्टिंग के अंदर पढ़ चुके हैं। तो right answer is option number B is correct, right. चलिए आइए बच्चे, who is the architect of new parliament building? हमारा जो नई पार्लियामेंट बिल्डिंग है उसके आर्किटेक्ट का नाम बताइए क्या है। यानी कि हमने जैसे पहले पढ़ा बीच में अभी कि लास्ट हमारी पार्लियामेंट बिल्डिंग के ल्यूटेन और बेकर साहब थे, लेकिन इस पार्लियामेंट बिल्डिंग के आर्किटेक्ट कौन है? इस पार्लियामेंट बिल्डिंग के आर्किटेक्ट का नाम है बिमल पटेल। ये लास्ट के पांच क्वेश्चन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आइए बच्चे, अगले क्वेश्चन से पहले ये है बिमल पटेल साहब जो कि बहुत बड़े आर्किटेक्ट हैं और इनको पद्म पद्मश्री अवार्ड भी मिल चुका है, इन्हें पद्मश्री अवार्ड भी मिल चुका है और ये अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है यार देश के अंदर हमारे, राइट। चलिए इसके बाद अगर हम आगे बढ़ते हैं तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने जब नई बिल्डिंग का इनॉग्रेशन किया तो पिचहत्तर रुपए का एक सिक्का लॉन्च किया था और पिचहत्तर रुपए की स्टैंप एक लॉन्च करी थी, ठीक है। तो इस क्लास के एंड में ये आपके लिए होमवर्क रहेगा कि आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे कि उस सिक्के की डायामीटर क्या है, यानी कि जो पिचहत्तर रुपए का सिक्का दिया गया था उसकी डायामीटर क्या है, ये आप मुझे कमेंट करके कमेंट बॉक्स के अंदर बताएंगे, राइट। और अगर आप में से कोई बच्चा, अगर आप में से कोई बच्चा एसएससी के काफी सारे एग्जाम्स की, रेलवेज की तैयारी कर रहा है, यूपीएससी की तैयारी कर रहा है, सीडीएस की तैयारी कर रहा है, बैंक की तैयारी कर रहा है, तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। आपको किसी भी कोर्स में एनरोल करना हो, आप कोड लगाएंगे वाई सात सौ चौबीस और आपको 80% का डिस्काउंट इस कोड से मिल जाएगा। अगर आप एसएससी के मल्टीपल एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो भी आप एसएससी के महापैक में वाई सात सौ चौबीस कोड लगाकर जुड़ सकते हैं। जिस प्रकार से मैं आपको यहां पर एक एक चीज टॉपिक वाइज पढ़ा रहा हूं, हम लाइव क्लासेस में हर चीज को टॉपिक वाइज थ्योरी के साथ खत्म करते हैं। यहाँ पे आपको history, polity, geography, economics, science, environment, art and culture को पूरा बेसिक से पढ़ाया जाता है। साथ साथ आपको रीजनिंग, इंग्लिश, मैथमेटिक्स, कंप्यूटर्स, ये सब कुछ आपको बिल्कुल बेसिक से पढ़ाया जाता है। जीडी के अंदर हिंदी है तो जीडी के अंदर हिंदी पढ़ाई जाती है। अगर आप मल्टीपल एग्जाम्स की तैयारी करते हो तो SSC Maha Pack के साथ जुड़िए, ये आपको सब कुछ मिल जाता है। कोड लगाइए वाई सात सौ चौबीस, एट्टी परसेंट का डिस्काउंट पाइए। और अभी चल रही डबल वैलिडिटी, तो आप उसका भी लुत्फ उठा सकते हैं। तो बच्चे आज के लिए इतना ही। All the very best to all of you. जय हिंद।